जय हिंद प्यारे साथियों, नमस्ते, वंदे मातरम। मैं आकाश पुनः आप सभी लोगों के लिए pre veterinary and fishery test के काउंसलिंग के प्रोसेस को लेकर इस वीडियो में आ चुका हूं। और आप सभी लोगों को बता दूं, इस वीडियो में हम लोग सारी जो प्रोसेस करने वाले हैं, ये सारी प्रोसेस को आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये सारी की सारी प्रोसेस आप लोग अपने मोबाइल से या फिर आपके लैपटॉप से आप लोग कर सकते हैं। जैसा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, आप लोग वैसे ही सारी प्रोसेस कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बात करेंगे यहाँ पर किन किन चीज़ों पर, तो वो मैं आपको बता दूं। हम लोग बात करेंगे इसमें यूज़र पासवर्ड कैसे बनाते हैं, हम लोग बात करेंगे रजिस्ट्रेशन किस तरीके से होगा, चॉइस फिलिंग कैसे होगा, कैसे हम लोग इस प्रोसेस को कर पाएंगे, कैसे हम लोग कॉलेज को अरेंज कर पाएंगे, ये सारी प्रोसेस आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चलने वाली है। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं आज का यह वीडियो। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि हमारी जो भी महत्वपूर्ण अपडेट है वो आपको मिलती रहे। तो आपको लेके चलते हैं हम लोग क्रिप्सो ऑनलाइन सर्विस के ऑफिशियल जो है वेबसाइट पर, क्योंकि सारी प्रोसेस यही से स्टार्ट होती है, चाहे वो आपके वेटनरी हो, चाहे वो आपके पीएटी हो, चाहे वो आपके जो है एनिमल हस्बेंड्री हो, सारी प्रोसेस इसी वेबसाइट के थ्रू होती है। तो इसका जो लिंक है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोग जो है उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली उस पेज पर ऑन हो सकते हैं जहां से हमें ये प्रोसेस करना है। देखिए साथियों, हम आ चुके हैं क्रिप्सो ऑनलाइन सर्विस के ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर देख लीजिए पीवीएफटी, और जैसे कि मैंने आपको कहा था 16 दिसंबर से आपकी प्रोसेस स्टार्ट होने वाली है। तो जी हाँ साथियों, आपकी प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। तो आप फ्रेशर है, क्लोज बटन पर यहाँ पर क्लिक करना है, sign in with your log in account. तो ये क्या है सर जी, पहले हमें इसे बताइए। तो आपको चॉइस फिलिंग करने से पहले, काउंसलिंग करने से पहले आपको एक यूज़र आईडी और एक पासवर्ड बनाना पड़ेगा। तो यूज़र आईडी और पासवर्ड हम लोग कैसे क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पर लिखा है new user click here for registration. तो यहाँ से हम लोग रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। इस पर सिंपली आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैंने यहाँ पर सिंपली क्लिक किया। ये सारी आप लोग प्रोसेस मोबाइल से, लैपटॉप से, कहीं से भी कर सकते हैं। तो एक नया जो है यहाँ पर डायलॉग बॉक्स ओपन हो चुका है।
यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। यहाँ पर आपने जो भी नाम लिखना है वॉटेवर, जैसे कि मेरा नाम आकाश है तो मैंने यहाँ पर आकाश लिख दिया। तो मैं स्टेट एमपी से हूँ, एमपी सिलेक्ट किया। उसके बाद है आप कहाँ से है, चलिए मान के चलिए हमने डाल दिया हम भोपाल से है। ओके साथियों, उसके बाद जो है जो आपकी सिटी है वही डालिएगा, जो आप लोग करेक्ट चीज़ें। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जहाँ पर वन टाइम पासवर्ड आएगा। उसके बाद ये यूज़र आईडी बिल्कुल ध्यान में रखना है, क्योंकि यूज़र आईडी जो है जो बनाएंगे, ठीक है साथियों, उस पर भी ओटीपी आएगा। और ये नीचे यूज़र आईडी और पासवर्ड ये खुद का बनाना पड़ेगा आपको। क्या ये यूज़र आईडी और ये पासवर्ड आपको खुद का बनाना पड़ेगा। जैसे कि कैसे बनाई सर जी, लिखिएगा आकाश ओके एक the rate one two three लिख दीजिएगा। और पासवर्ड के नीचे अपना कोई भी, जैसे कि आपका नाम हो तो कुछ भी आकाश लिख दीजिएगा, एक the rate one one लिख दीजिएगा। ऐसा कुछ भी आप लोग अपने तरीके से नीचे में बनाना है, ठीक है। ये दोनों में क्या करना पड़ेगा, आपको बनाना पड़ेगा और नीचे में जो आपके पास आईडी है वो डालना पड़ेगा। ओके, आपका रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा और आपको जो है यहाँ पर जीमेल आईडी डालना पड़ेगा और नीचे से आपको दोनों को बनाना पड़ेगा और वही पासवर्ड यहाँ पर पुट करना पड़ेगा। और उसके बाद क्या करना पड़ेगा, सेव करना पड़ेगा। तो आपको आपका यूज़र आईडी मिल जाएगा और पासवर्ड मिल जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर करके रख लिया है तो मुझे यूज़र आईडी पासवर्ड मिल चुका है। और इसके बाद क्या होगा, जैसे ही यूज़र आईडी पासवर्ड आपको मिल जाएगा आपको सिंपली लॉगिन करना है, ठीक है। ये लॉगिन करना है। जैसे ही लॉगिन करते हैं, चलिए मैंने यहाँ पर लॉगिन जो है यूज़र आईडी पासवर्ड बना लिया है। तो यूज़र आईडी पासवर्ड हमने बना लिया है। तो ये देखिए, अगर आपने यूज़र आईडी पासवर्ड बना लिया तो इस तरीके से एक इंटरफेस आपका ऑन होगा। अब क्या करना है आपको, जो है यहाँ पर सिंपली खुद खुला है, देखिए वेलकम आया है, यहाँ पर नाम आया है और यहाँ पर होम पेज आया है। तो मैं देखिए मैं होम पेज पर जैसे ही क्लिक किया, ठीक है, ये आपके समक्ष जो है चीज़ें खुल चुकी है, ठीक है साथियों, ये चीज़ें आपके समक्ष खुल चुकी है। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, आपकी जो सारी प्रोसेस है, ओके, ये सारी प्रोसेस को हम लोग यहाँ से कंप्लीट करवाने वाले हैं। चलिए अब इसके बाद आपको यहाँ पर PVFT councelling लिखा है, तो यहाँ पर हमें जाना है और यहीं से सारी की सारी प्रोसेस करना है, यूज़र आईडी पासवर्ड बनने के बाद की प्रोसेस। तो इस तरीके से आपके समक्ष जो है फ्रंट पेज ऑन हो जाएगा। तो हमें जाना है यहाँ पर, ठीक है साथियों, यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है कि ऑनलाइन काउंसलिंग लिखा हुआ है। अब यहाँ पर यहाँ पर PVFT और साथ में एनिमल हस्बेंड्री दोनों का साथ में होता है। तो सिंपली मुझे क्लिक क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको कौन सा करना है, चाहे वो आपका एनिमल हस्बेंड्री हो, डिप्लोमा डेयरी टेक्नोलॉजी वाला, या फिर आपका बी एफ एस सी, या फिर करे आपका B V S C A H के लिए। तो मुझे सिंपली करना है वेटनरी के लिए। तो वेटनरी के लिए सिंपली मैंने क्लिक किया। तो साथियों यहाँ पर आपको दिया हुआ है क्या क्या एप्लीकेशन ऑनलाइन यहाँ पर दिया है, चेंज ब्रांच ये हमारे अभी काम का नहीं है, प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म ये अभी काम का है। ओके, दो चीज़ें हमारे काम की हैं, तो मुझे सिंपली क्लिक करना है ऊपर वाले पर। सिंपली क्या करना है, ऊपर वाले पर क्लिक करना है। जैसे ही अप्लाई ऑनलाइन पर हम लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ निर्देश दिया है। यहाँ पर लिखा है कि प्रवेश हेतु PVFT की पुस्तिका में दिए गए प्रवेश जो है प्रवेश है नियमों का पालन करें। आप लोग कौन, आप लोग जो भी डिप्लोमा आपको मैंने जो डॉक्यूमेंट बताया था वो सारा है। ओके, कृषक की सीट से तो कृषक का ये है। यहाँ पर जाकर आपको जो है जबलपुर है, रीवा है, महू है, यहाँ पर आपको जो है कॉलेज है, ये सारा कुछ यहाँ पर लिखा है। हमने सारी डिटेल को पढ़ लिया है। फीस जमा करने के बाद कौशन मनी के अलावा अन्य शुल्क जो है वापस नहीं होगी, ये यहाँ पर साफ साफ कह दिया है। इसलिए जो भी स्टूडेंट चॉइस फिलिंग करवाना चाहता है, जो एडमिशन करना चाहता है, वो जो है इसे ज़रूर से पढ़िएगा, उसके बाद ही आगे फिल करिएगा। सिंपली चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और go to online admission form पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग ऑनलाइन फॉर्म पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको रोल नंबर डालने बोला गया है। ठीक है साथियों, तो मैं आपके समक्ष यहाँ पर रोल नंबर पुट कर रहा हूँ और फिर हम लोग आगे की चीज़ों को जानेंगे। ठीक है, आगे कौन सी चीज़ें खुलती है आपके समक्ष अभी आ जाएगा। ठीक है साथियों, ये देखिए मैंने यहाँ पर डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर फिल करना चाहूँगा आपके समक्ष, सारा आपके समक्ष लाइव चल रहा है साथियों। ओके, और सेशन को शेयर करिएगा और अगर आप लोग जो है लाइक कर देगा तो बहुत ही बढ़िया होगा। चलिए आगे देखिए क्या करना है, शो डिटेल पर क्लिक करना है। तो application details not found, please check roll number. चलिए कुछ तो गड़बड़ी हुई है हमसे, इसलिए ये बोल रहा है। तो चलिए मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। ओके साथियों, ठीक है, यहाँ पर मैं चेक कर लेता हूँ एक बार। यहाँ पर हमने रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल कर लिया है। इसके बाद शो डिटेल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही शो डिटेल पर क्लिक करेंगे साथियों, आपके समक्ष आपका जितना भी डिटेल था सारा खुल चुका है। आपके कितने मार्क्स थे वो खुल चुके हैं, आपकी कैटेगरी खुल चुके हैं साथियों, डेट ऑफ बर्थ वगैरह सारी चीज़ें आपकी खुल चुकी है। अब इसमें क्या करना है, जो आपका जीमेल है वो आपको फिल करना है। जहाँ पर स्टार दिख रहा है आप लोगों को, मैं जूम करके बता दूं, इस पर पूरी जानकारी सत्य फिल करना है, नहीं तो फॉर्म आगे नहीं बढ़ने वाला है। ठीक है, यहाँ पर आपको जीमेल फिल करना है। ये ऑप्शनल नंबर छोड़ दीजिएगा, नहीं डालिए कोई दिक्कत नहीं है, पर यहाँ पर एक जीमेल अपना सही वाला और यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको फिल करना है। उसके बाद की प्रोसेस क्या होने वाली है, उसके बाद में लिखा हुआ है कि कृपया अपनी प्राथमिकता के अनुसार लिए गए अधिकतम चॉइस फिलिंग भरे, क्योंकि मेरिट के आधार पर आपके द्वारा भरी गई चॉइस फिलिंग सीट जो है उपलब्ध न होने पर आप जो है काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। मतलब इन्होंने साफ कह दिया है अगर आपको कॉलेज नहीं मिलता है तो आपको यहाँ से बाहर कर दिया जाएगा। तो आपके पास कॉलेज की बात करें तो रीवा, महू, जबलपुर, रीवा, महू, जबलपुर तीन कॉलेजेस है। तो तीन कॉलेजेस में आपको फ्री सीट और पेमेंट सीट दी गई है। तो आप लोग यहाँ से अपने सिटी के अकॉर्डिंग, जो आपकी सिटी हो उसके अकॉर्डिंग आप लोग नज़दीकी वाला कॉलेज चूज़ कर सकते हैं। तो पहले हमने चूज़ किया क्या साथियों, जो है पहले चूज़ किया हमने वेटनरी कॉलेज। उसके बाद हम लोग जो है चूज़ करेंगे जो है, ठीक है, वेटनरी कॉलेज पहले हमने चूज़ कर लिया क्या साथियों, Jabalpur, Jabalpur free seat choose कर लिया। अब उसके बाद जो एरो दिख रहा है ना आपको, इस एरो पर क्लिक करना है, तभी ये कॉलेज यहाँ पर अरेंज होगा। तो ये देखिए ये मैंने कर लिया है, तो ये साथियों यहाँ पर आपका अरेंज हो चुका है। ओके, तो ऐसे आपको सारे के सारे अरेंज करना पड़ेगा। ये देखिए ये कॉलेज आपका अरेंज हो चुका है यहाँ पर। तो ये फर्स्ट वाले से सेकंड वाले में आपको फिल करना पड़ेगा, तो ये अरेंज होते जाएंगे। और पूरे कॉलेज अरेंज करने के बाद ये चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और नीचे दिख रहा है आपको क्या, सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म। तो सबमिट तो इस फॉर्म को मैं नहीं करने वाला हूँ, ठीक है साथियों। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट जो है फॉर्म पर क्लिक करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म पर, इसके बाद एक नया इंटरफेस ऑन होगा। वहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर, यहाँ पर आप लोग जो मोबाइल नंबर यहाँ पर पुट करने वाले हैं, कहाँ पर, यहाँ पर, तो इस पर एक OTP आएगा, वन टाइम पासवर्ड, ठीक है। उस पा, पासवर्ड को आपको इसके बाद की जो विंडो है उस पर फिल करना पड़ेगा और नीचे पेमेंट का ऑप्शन आएगा। तो वहाँ पर आप लोग payment Paytm, PhonePe, Google Pay यहाँ से कर सकते हैं। ओके साथियों, आपको कोई इश्यूज नहीं आएंगे। और इसके बाद जो है, इसके बाद ये सारा प्रोसेस होगा। इसके बाद जो इसका फॉर्म आएगा उसे आप लोग को चाहे प्रिंट आउट रखना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये लॉग आउट कर दिया मैंने, ठीक है साथियों, लॉग आउट कर दिया है। यहाँ पर फिर से मैंने अपलोड किया, यहाँ पर देखिए, ठीक है। वहाँ से अगर प्रिंट आउट नहीं निकलता है तो बाहर से आप लोग प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं, ठीक है साथियों। तो ये सारी प्रोसेस करने के बाद, ठीक है, नीचे एक कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करना है कि हमने सर सारी प्रोसेस कर दिया है। इसके बाद आपका कट ऑफ आने वाला है, तो कट ऑफ ऑफिशियली आने में चॉइस फिलिंग के बाद ही आता है, तो उसका वीडियो भी मिल जाएगा। पर टेंटेटिव कट ऑफ कितना अप्रॉक्स रहने वाला है वो जो है आपको मिल जाएगा जो है इस वीडियो के बाद ही। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में। जय हिंद। पूरी प्रोसेस मैंने समझा चुका है, आराम से आप लोग सोच के विचार करके प्रोसेस, चॉइस फिलिंग और एडमिशन अमाउंट को लेकर सारी प्रोसेस बाद में कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, नमस्ते, वंदे मातरम।